मैं हूँ रिचा मैं आज आपके साथ एक पैक शेयर करूंगी जो है समर पैक आज गर्विया चल लए उसके लिए मैं फेस पैक लाई हूँ जो कि पिंपल्स और एक्ने प्रोन स्किन की बालों के लिए है और आप ड्राय स्किन बाले भी इसको लगा सकते हैं अगर आप इसमें अगर आपके पास नहीं डालेंगे तो आप इसको यूज जरूर कर सकते हैं और मैं इसमें थोड़ा सा एसेंशियल डालूंगी तो यह बहुत ही अच्छा है अगर आपके पास नहीं तो आप इसको वाइब कर सकते हैं खरपल.com से मैं इसका लिंक दे दूंगी आपको और आ आपके लिए आप लोग पसंद कीजिए और आप लोग सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि मुझे अच्छा लगता है और आप लाइक देते हैं तो मुझे और अच्छा लगता है क्योंकि मुझे और बनाने की इक्छा होती है कि हां मैं बनाऊंगी और बनाऊंगी चले एक अहले बनाने की पहले देख लेते कि इसको बनाना कैसे फिर्सको से लगाना कैसे है समर्व ग्लो पैक के लिए हमें चाहिए एक खाली काठोरी जिसमें पैक बनाएंगे उसमें सबसे पहले में ले लूगी चंदन पाउडर आए को इसाथ चंदर पाउडर लूँगी मैं एक चंदर से थोड़ा सा ही कम है इतना ले लूँगी चंदर पाउडर से आपके इसके नेकदम श्मूज शाइनी और थंड़त देगी आपको और थोड़े सा मैं दालचीनी पाउडर ले लूँगी इससे आपके एकने पिंपल्स होंगे वो दबेंगे धीरे धीरे और जितने दाग धब्बे होंगे वो भी ठीक होंगे इसको भी मैं इतना ले लूँगी थोड़ा ही लिया है मैंने थोड़ा सा नीम पाउडर लूँगी आपको अगर एकने पिंपल्स है तो वो भी ठीक होंगे इससे और दब भी जाएंगे अगर होंगे तो छोटे हो जाएंगे और थोड़ा सा सहद लूँगी और फिर अच्छा स्मूथ सा पेस्ट बना लूँगी मैं थोड़ा गुलाब जल लूँगी रोज वॉटर आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लीजिए इसको थोड़ा पतला ही जाएंगे यह सब आपने आपके लिए यह पाउडर बहुत अच्छे हैं अगर आपको एगने पिंपलें तो इस पर बहुत अच्छा वर्क करेंगे और सॉफ्ट होगी इसकिन और अच्छी ग्लोईंग हो जाएग इसलिए यह पैक बहुत ही अच्छा है आप इसको प्राइज जरूर कीजिएगा यह थोड़ा पतला ही रखना है यह देखिए मैंने इसको पतला कर लिया है इस तरह के कंसेटेंसी होनी चाहिए इसकी अब इसको जब लगाएंगे तो चेहरा एकदम बहुत ही अच्छा हो जाएगा और जो आपके जितने भी पिंपल्स वगएर आउंगे बहुत होगे यह दब जाएंगे और दाक दब होंगे बहुत दिरे-देरे चलिए इसको लगाते कैसे हो देखते हैं तो आपन इसको बनाने का तरीका देख लिया है इसको लगाना कैसे यह भी देखते हैं इसमें मैं थोड़ा सा वह पिसेंशेल ऐल डालना महीं भूल गई तो लेमन इसे पहले फेस को में बैट कर लूँगी अब पहले फेस बॉस कर लीजे उसके बाद ही आप इसको फेस बॉस रहेगा और गीलर रहेगा जब आपका बैट रहेगा तभी आप इसको अपलाई कर लीजेगा यह फेस पेक आपको इंस्टेंडली रिजल्ट देगा आप जिसको ज़रू लगा के देखिएगा कि आपको कैसा लगा इस तरह इसे लगा लेना है आपको और 20 मेट इसके लिए छोड़ देना लगा कि जो मैंने इसमें हनी लिया है वह आपकी स्किन को हाइड्रेट करेगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपकी स्किन इससे थोड़ा सा गिरेगा भी तो आप ध्यान से लगाईएगा आप नेक पर भी लगा दीजेगा मैं नेक पर दीजेट नहीं लगा रही हूँ मैं इसे फेस पर ही लगा रही हूं हुआ है कि पीजेट छुए तैसलिए डाला है यापके ओपन पोर्स होंगे वह बीश्रिंक हो जाएंगे और अच्छे डीपली ख्रीण भी हो जाएंगे इसलिए मैंने लेमन ऐसेशेट कि अधिक फेंट्स मैंने लगा लिया है अब में 20 मेंट बाद आप से मिलूंगी और वे धुल के मिलूंगी जब सूख जाएगा तो आप देख लीजेगा कि सूख गया है फिर आप इसको हलकी हाथों से रब करके आप निकाल लिगा और फिर वास करके आप कोई भी मॉस्टरा लगा सकते हैं तो मैं आप से मिलते हूं दूलिम के बाद देखिए गाइस मैंने फेस धो लिया है आप खुद भी देख सकते हैं कि कैसा लग रहा है और जो आप तयार होंगे फुल अच्छे से जब कहीं जाना हो तो आप यह जरूर कीजेगा तो आपको खुद पता चलिए है कि हाँ यह कैसा है और आपके जितने पिंपल और एकने होंगे उनके निसान भी धिरी धिरी कम हो जाएंगे आप इस पेक को जरूर लगाएगा क्योंकि यह गर्मियों के लिए बहुत अच्छा फेस पैक है खास की खास करकि जो पिंपल प्रोने स्किन वाले हैं उनको उन क्योंकि अगर यह डालेंगे तो आपको कुछ अलग पढ़ सकता है कुछ आप समझ सकते हैं चलिए मैं चलते हूं और फिर आपसे मिलते हूं आप अगर यह आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब जरूर करके बत आपको यह फिस्पेक कैसा लगा तो बाय फ्रेंड्स